नमस्कार दोस्तों मैं धर्वेन वर्मा उनलाइन इस्टेडिव डिकी में आपका बहुत बहुत श्वागत करता हूँ आजम बात करेंगे गनित पेडागोजी में गिंतारा जैसे अबेकस भी कहा जाता है जियो बोड, जियो बॉक्स, टेन ग्राम, विवकलन और ग्राब के बारे में काफी इंपोटेंट है दोस्तों आपने जब भी गनित पेडागोजी पड़ी होगी ये सब्दा आपके सामने आई होगे यहाँ पर सबसे पहले इनको समझाए जाएगा उसके बाद इनसे सम्मर्द जो एक्जाम में प्रस्मि पूछे गए ही उनके बारे में बताए जाएगा तो आपको चित्रों के माध्यम से भी समझाए जाएगा तो आपको इसकिप नहीं करना है वीडियो को पूरा देखना है और अंतम में हमें जरूर बताना है कि आज के वीडियो आपको कैसा लगा अच्छा लगे तो लाइक करना है शेयर करना है और चेनल को सस्क्राइब कर लेना है तो चलिए सुरू करते हैं आज का हमारा पहला हमने लिया है यहाँ पर गिंतारा गिंतारा को अबेकस भी कहा जाता है याद रखेगा गिंतारा पूछे याभी अबेकस के बारे में पूछे एक ही यहाँ पर सबसे पहले हम चित्र को देख लेते हैं यहाँ पर देखे एक बच्चा है जो चित्र के माध्यम से सीख रहा है अबेकस गनिती तथ्यों जैसे जोड घटाना आदी सिखाने में उप्यूग किया जाता है इसका सबसे पहले अविस्कार चीन में हुआ था याद रखे गया जिप पूछे कि अबेकस का अविस्कार कहां हुआ था सबसे पहले तो ये चीन में हुआ था ये जोड घटाओ के लिए उप्यूग में लाए जाता है जो बच्चा होता है प्रात्मी किस्तर पर जब बच्चा सीखता है तो इसके माध्यम से बच्चा असानी से सीख सकता है वो रूची लेकर जोड घटाओ को सीख सकता है किससे अबेकस से तो ये एक अच्छा साधन है प्रात्मे किस्तर पर आप देख सकते हैं चित्र के मद्यम से इसे क्या कहा जाता है इसे अबेकस कहा जाता है यदि आप इसको साधन भासा में समझे तो इसका उपयोग योग की अ जैसे कि मैंने आपको समझाया उसी के अनुसार यहाँ पर आंसर देना है देखिए जो अबेकस के प्रियोग से बच्चों के स्थानी मान की महता को समझाया जा सकता है बच्चों को बिना किसी त्रूटी के संख्याओं को पढ़ना सीखाया जा सकता है बच्चों में तो आप यहाँ पर इकाई, धाई, सेखड़ा, हजार इस प्रकार से जो यहाँ पर मोती लगे हुए हैं इससे आप बच्चो को बता सकते हैं तो इससे क्या है इस थानिमान की महता को भी समझाए जा सकता है बच्चो को बिना किसी तूटी के संख्याओं को पढ़ना भी सिखा जा सकता है अबेकस से और बच्चों में गंड़ना की परिसुदिता का विकास भी किया जा सकता है अबेकस के प्रियोग से तो राइट आंसर क्या होगा उपर को सभी इससे आप यदि आपके मायन में ये चितर रहेगा आपको ये समझ में आएगा कि अबेकस किसे कहते हैं तो आप कोईसा भी प्रस्न आ जाए उसको आसान से असानी से हल कर सकते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं किस प्रकार का विकास होता है ये प्रात्मी किस तर पर इसका जारातर यूज किया जाता है वेसे तो आप बहुत ही कम इसकोलों में मिलेगा लेकिन जहाँ पर भी मिले है तो इस लखड़ी का बना होता है इस पर कीले लगी होती है और इन कीलों के माध्यम से आप एक चाहे रबर ले लिजे धागा ले लिजे इसके इस्तमाल से इस पर तीकोन बना सकते हैं वर्ग बना सकते हैं आयाद बना सकते हैं और इसके माद्यम से बच्चों को आप असानी से सिखा सकते हैं यहाँ पर आप आप देख सकते हैं रबा, रबेंड या दागे का इस्तमाल करके बच्चों को खुल्यवा बंद आकरती सिखाने के लिए आप किस तरह की गतिविदिया आयोजित कर सकते हैं कहने का मतलब है चाहे आप तिकोन बना सकते हैं वर्ग बना सकते हैं यह आपके उपर है कि आप बच्चों को किस तरीके से इस जियो बोड के मध्यम से समझा सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं जोमिती आकरती याने के तिकोन वर्ग आयात कुछ भी बना सकते हैं इसके लिए यह उपयोगी है जोमिती की ठीडी आकरती को पहचानने के लिए किया जाता है जोमिती की और यहाँ लकडी का बना होता यहाँ पर देखे आप देख सकते हैं इस किस प्रकार का होता है तो इसको याद रखीगा इसे सम्मझत एक प्रस्चन पूछा गया था जियो बोर्ड किसके सिक्षण का एक प्रभावी साधर ने जामिती आकरतियों और उनकी विश्ष्षताओं का है द्वीमिम और त्रिवीम आकरतियों में अंतर करना द्वीमिम यानिकी टूटी और त्रिवीम मतलब 3D आकरतियों में अंतर करना सम्मिति की आउधानाएं या फिर आधारवुत जियो बोर्ड किसे कहते हैं पर आसानी सा आप आंसर लगा सकते हैं कि यह जामिती आकरतियों और उनकी विसिस्ताओं के सिक्षन का एक प्रभावी सादन है जियो बोर्ड तो यहां पर आईट आंसर कौन सा होगा हमारा पहला वाला होगा चलिए अब बात करेंगे जियो बोक्स जियो बोक्स के बारे में आप सभी को पता है इसमें जामिती से सम्मध गनिती उपकन रखे जाते हैं बचपन में आपने और हमने इसका उप्योग किया है बचपन में इसे कमपास या फिर बॉक्स के नाम से जानते थे याद रखीगा यदि एक्जाम में पूछे कि जामिती से सम्मध तक गनिती पुरानी पहली है, तेन ग्राम के अलग अलग टुकडों से हम कई जानवरों, इंसानों और चीजों की आकरतिया बना सकते हैं, जैसे कि आप जियोमिती से जितनी भी आकरतिया बनती हैं, वो आप इस तेन ग्राम के माध्यम से बना सकते हैं, बच्चों को सिखा सकते हैं, इसम में इसका विकास किया गया था अब यहाँ पर देखिए चित्र के मध्यम से एक उधारण के मध्यम से में आपको समझाऊंगा यहाँ पर आप देख सकते हैं या फिर समझ सकते हैं कि यह कागज का टुकड़ा है और कागज के टुकड़े को लाइक आप होम बना सकते हैं, यहाँ पर फिज बना सकते हैं, केट बना सकते हैं, कुछ भी आप बना सकते हैं, जो जो मिती से सम्मलित जितनी भी आकरतिया हैं, उनको आप उन चित्रों के मार्द्यम से बना सकते हैं, बच्चों को सिखा सकते हैं, उसे क्या कहेंगे, उसे ही ह बन सकती है 10 ग्राम में क्योंकि इससे सम्मलित प्रश्ण पूछ जाएगा जैसे कि आप यहां पर प्रश्ण देख सकते हैं प्रश्ण में पूछा गया है कि 3 ग्राम के विशे में सत्ति कथन क्या है मैंने आपको बताया था कि यहां चीन की पुराने पहली है इसमें 5 से 7 अलग-अलग आकार के टुकडे होते हैं ये भी मैंने आपको बताया इन टुकडों को जोड़कर जानवरों इंसनों और अन्य चीजों की आकरतिया बनाई जाती है ये भी मैं आपको बता चुका हूँ तो यहां पर तीनों ही सत्ति कथन होंगे 10 ग्राम के अंत्रगत तो रायट आंसर हमारा कौन सा होगा यहां पर पहला दूसरा और तीसरा चलिए अब हम जानेंगे विवकलन के बारे में विवकलन में सिर्फ आपको इतना जानना है कि सकार्त होता है गटान यहां पर देखिए इस प्रस्न के माद्यम से हम विवकलन को जानेंगे तो यहाँ पर प्रस्ण कुछ इस प्रकार है कि सुनने की अउधारना का परिचाई किस समकिरिया के द्वारा उत्तम रूप से दिया जा सकता है गुनन, विवकलन, विभाजन या फिर योग तो यहाँ पर हमारा आंसर तो विवकलन आएगा पर क्यों आएगा इसके बारे में आपको पता होना चाहिए तो एक उधारन के तोर पर आपको समझाऊंगा यदि आप सिक्षक के रूप में किसी बच्ची को प्रात्मिक इस तर के जो बच्ची होते उनको आप गठाना सिखा रहे हैं तो किस प्रकार सिखाएंगे किसी बच्ची को बता कर ही वहाँ पर आप सिखा सकते हैं उस बच्ची के माध्यम से सिखा सकते हैं चाहे हो सेब हो सकता है कहला हो सकता है टोफी हो सकता है जैसे कि किसी बच्चे को आपने कहा कि तुम्हारे पास दो टोफी है और दोनों टोफी मैंने ले ली तो तुम्हारे पास आप कितनी टोफी बच्ची तो बच्चा क्या कहेगा मेरे पास जीरो टोफी बच्ची कितनी बच्ची जीरो तो यहाँ पर आपने क्या बताया गहटा का परीची तो यहाँ पर आइट अंसर हमारा क्या होगा वी वाला होगा चलिए यहाँ पर देखिए हम अंतिम उपकरण ले लिते हैं ग्राफ ग्राफ या फिर पेपर इसके बारे में तो आप सभी जानते हैं चित्र के माध्यम से आप देख सकते हैं यह दसमलव संख्याओं क संकल्पना को समझाने के लिए निमलिखित में से कौन सा सिक्षण अधिगम साधन उचित हैं यहाँ पर देखिए आपको इस संकल्पना को समझाना है इसके लिए कौन सा सिक्षण अधिगम साधन उचित होगा आपको सभी को पता है कि 0.3 into 0.2 बराबर 0.06 होता है लेकिन आ से दसंबलो संख्याओं के पढ़ने के लिए इसका उप्यूग किया जाता है और यहाँ पर दो दसंबलो वाली संख्याओं के गुणन की संक्लपना को ही आपको समझाना है तो किसके माध्यम से समझा पाएंगे ग्राप पेपर के माध्यम से समझा पाएंगे बैच्ची को तो आई होप आप इनसभी उपकरणों को अच्छे से समझ गए होंगे तो आज़ कैज विडियो हमेही समापत करते हैं आज कैज वीडियो आपको कैसा लगा आपको केमिनिसी की मध्यम से बताना है अच्छा लगे तो लाइक करना है share करना है और चैनल को subscribe कर लेना है और जल्दे ही दोस्तों एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे जब दे के लिए धनिवाद जहिन